राम की और मुलायम यूपी में चुनाओ अब बेहत करीब हैं और बाकी मुद्दों पर धर्म और सामपुरदाइक तहावी देख रही है ऐसे में अखिलिश सरकार में मंत्री शिवपाल यादो संतों के बीच पहुचे और उन्होंने गाय गंगा और गीता की रक्षा की शपत भी ली सवाल ये है कि क्या चुनाओ सिर पर देख करके समाजवादी पार्टी ये सब कुछ याद कर रही है और इसी मुद्दे पर आज हम करेंगे अपने खास मेहमानों से बड़ी बहस मगर पहले देखी हमारी ये रिपोर्ट भिबिट शुरू करेंगे दो मिनट एक तालिस सेकंड बाद आज हम फिर आपके सामने सबी संतों के सामने हम बचल देता हूँ ये हम हमेशा गंगा गोफ को गंचा था बीता को ये अच्छा था उत्तर प्रदेश की अखिलेश सरकार में कद्दावर लोक निर्मान मंत्री और मुलाइम सिंग यादव के भाई शिवपाल यादव की ये बोल हैं राम की नगरी अयोध्या में शिवपाल यादव ने उदासी राश्रम में गाय, गंगा और कीता की रक्षा की शपत दी सुनिए किस तरह से शिवपाल यादव भीजेपी के मुद्दे को समाजवादी पार्टी के लिए हतियाते दिख रहे हैं उत्तर प्रदेश में अगले साल चुनाव होने हैं समाजवादी पार्टी सरकार सत्ता में वापसी चाहती है इसलिए पार्टी और उसके मुख्या मुलायम सिंग को गाय, गंगा, गीता और राम से बड़ी उमीदे हैं और इसी कड़ी में संतों को संबोधित करते हुए शिवपाल यादव ने ये भी दावा किया कि यूपी सरकार ने सूबे के सभी धार्मिक शहरों के विकास का काम किया है उधर बीजेबी ने राम को अपना मुद्दा बनाने वाली समाजवादी पार्टी पर निशाना साधा है मुलायम पर उंगली उठी तो उनके खास से पहसलार आजम खान मैदान में उत्रे आजम ने बीजेबी पर पलटवार करते हुए कहा कि गाय तो हमेशा से समाजवादी पार्टी का ही मुद्दा थी पिछले दिनों गाय को लेकर यूपी में चम कर सियासत हुई थी दादरी में अखलाक के घर में ले मांस और फिर हत्याकान को लेकर तमाम दल सामपरदाई करण में रंग गए दादरी अभी ठंडा भी नहीं पड़ा था कि कहराना में हिंडों के कथित पलायन को लेकर सियासत गर्म हो गई इस मामले में तो शिववाल यादव ने पांच संतों की टीम तक बना दी जो कहराना और कांधला में घूम कर वहां के हालात का जायजा लेगी और सरकार को रिपोर्ट सौंपेगी और अब बात गाय, गंगा, कीता और राम की हो गई है समाजवादी पार्टी के परंपरागत वोट बैंक में बड़ा हिस्सा मुसल्मानों का होता है मगर अब पार्टी को हिंदू वोट बैंक से भी उमीदे दिख रही है इस पूरे सियासी घटना करम में कई एहम सवाल भी खड़े होते है सवाल ये कि क्या शिवपाल ने चुनाओ को ध्यान में रख करके गाय गंगा और गीता की शपतली है सवाल ये भी कि क्या समाजवादी पार्टी बीजेपी के परमपरागत हिंदू वोट बैंक में सेंध लगा पाएगी महीं सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्या राम का मुद्दा उठा करके मुलायम सिंग के पुराने दाग धुल पाएगी वहीं सवाल ये कि क्या संतों की टीम कहराना भेज करके समाजवादी पार्टी ने कोई मास्टर स्ट्रोक खिल दिया है वहीं सवाल ये भी कि क्या यूपी चुनाव में दूसरे मुद्दों पर सामप्रदाइकता हावी रहेगी ये बहुत अहम सवाल हैं और आज इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ कुछ खास मेमान इस वक्त जोड़ रहे हैं बीजेपी प्रवक्ता अनिल बलोनी, कॉंग्रिस प्रवक्ता राजी उत्यागी हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है समाजवादी प्रवक्ता नाविद सिद्की और बीएस पी नेता सुधिंदर भधोरिया, इसी तरह सीपियाई नेता, अमिक जमाई और विश्व हिंदू परिशद के प्रवक्ता विजय शंकर तिवारी वो हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद, आप सभी का बहुत- समी है, पलायन का मसला है, क्या सोचकर संतों को भीजा गया, वो पढ़ताल वहां करेंगे? आप देखिया ऐसा है, कि 2017 का चुनाओ उत्तर प्रदेश में, बहुत बस हमारे सर के उपर है, बहुत जल्दी आने वाला है, इसको देखते हुए मुल्क में, खाली प्रदेश की ही बात हम ना करें, मुल्क में माहौल खराब करने की कुछ जो कोशिश की जा रही है, जो अमपरताइक दल, कुछ दल और उनके सहयोगी, ये लगातार कोशिश कर रहे हैं, किस तरह आपस में बांटने की कोशिश करें, किस तरह हिंदू को मुसल्मान से और मुसल्मान को हिंदू से आपस में अलग कराया जाए, और खाली अलग ही नहीं कराया जाए, बलकि गतल औ कराया जाए, खून बहाया जाए, और इतनी हिंसा कराया जाए, कि 1992 की जो एतिहा से घटना हुई है, इसके बाद ये एक दूसरी शर्मनाक घटना हो, ये आपके आरोप हो सकते हैं, सवार हमारा ये है कि आप भी अगर संतु को उस जगे भेजते हैं, शिवपाल यादो इस अदम किसने उठाया, आप देखिए, अगर आप देखिए हमारे उत्तरपदेश में, आप तो मीडिया में हैं, मीडिया में स्पॉंसर्शिप का मतलब बहुत अच्छी तरह से आप समझते होंगे, क्योंकि मैं भी मीडिया से 15 साल तालोख रख चुका हूँ, तो स्पॉंसर यानि जो मुझफर नगर में जो हुआ, जो दादरी में हुआ, ये कहीं न कहीं, ये जो बदाईयों में हुआ, ये कहीं न कहीं स्पॉंसर्ट प्रोग्राम से, अब बदाईयों में जो स्पॉंसर्ट प्रोग्राम से, अब बदाईयों में जो स्पॉंसर्ट प्रोग्राम से आपकी बात पहुंच रही है नावित सिदिकी साब, सवाल हमारा ये था वजे क्या है, इस तरह की चीज़ों को सामने रखने की, इस तरह की बयान देने की, आपकी सरकार की और से संटों को महा भीजा जाता है, क्यों विपक्ष इसमें सियासत ना खंगाले, आखिर सुदिनर कर रहे हैं कि अपना जवाब इस पर रखेंगे सुधिन जी अपना जवाब इस पर रखेंगे सुधिन जी अपना गुंडा राज का जो परिशे देना शुरू किया इनों ने देखिए मैं ये कहना चाह रहा हूँ उत्तर प्रदेश में जो इनकी साथ गाट भारतीय जनता पार्टी से हैं जिसके नतीजे के तोर पर उत्तर प्रदेश में लोगों ने देखा किस तरह से मुझवर नगर कांड हुआ पचास हजार से ज़ादा लोग वहां बेगर हो गए विस्ताफित हो गए पर इनों ने जाने अरे भाई आप वहां पर जाने आप सैफ़ाई में महुतसव मनाते रहे कई हफतों तक महुतसव बनाया पर मुराइम सिंदी को राखिलेश यादावजी को अरे हम बताएंगे उसका इतिहासिक परिपेश में बताएंगे हम बता देंगे आपको अरे हम तो आपको भी जो है जनता आपको हथकरी लगाएगी अभी चिंता मत कीजिए अरे सुनतो लीजिए पूरी बाद मैं यह कराऊ गुंडा राज का परियाए आप लोग हैं गुं अगर सवाल समाजवादी पार्टी से खड़े हो रहे हैं तो बीएस पी के अब निशाने पर बीजेपी भी है और ऐसे में बलुनी साहब यह साट गांट का आरोप जब लग रहा है तो बीजीपी को भी एक हिस्सा मान लिया जा रहा है अनिल बलुनी साहब जब सवाल यह उठते हैं कि इस तरह के बयान चुनाओं से पहले दिये जा रहे हैं इसका क्या कोई मतलब है चुनाओं से जोड़कर इसे देखा जा सकता है तो बीएस पी निशाने पर आपको भी लेती है देखे एक तो जो प्रसान जी जो आपने आज विशेय रखा है और शियुपाल जी जो जाके अब कह रहे हैं अयोध्या में जाके तेकि उम्र के इस पड़ाओं में अब भगवान की सरण में जाना ही था और प्रैस्चित तो अब करना पढ़ना ही था जिस तरीके से 30 अक्टूबर 1990 को सबको याद है जिस तरह से सर्यू इन लोग ने लाल कर दी थी रामकार सेवकों के रख से तुरे अयोध्या की यह फिर मोदी जी क्या कर रहे है पुर्दार में अब भी यह देखे यह गुंडा राज यहां मत करो भी टीवी डीपेटेश देखता है एसाम मत कीजिए इसाम मत कीजिए यह आई बेन सेवन पे दरसक देख रहे हैं कि जो जमीन पे गुंडा राज है वो टीवी में भी कर यह अच्छी बात नहीं है मेरे को कहने दीजे मैंने आपकी बीच में कभी निगा उम्र केस पड़ाओं पर मुलाइम सी और शिपाल जी को राम की सरण में जाना ही था लेकिन जो ग्राम कार सेवों को से रख से लाल किया सर्यू को उसको कभी भगवान माफ नहीं कर सकता है आज इनको भगवान राम की यादा दिये कुछ लोगों को सिर्फ कुछ लोगों को एक्स्प्लाइट करने के लिए इन्होंने निहत्यकार सेवों को भी गोली चलाई थी आज कहां से भगवान इनको माफ करेगा मैं नहीं मांद करता और आज ये अयोद्या की भूमी का एक कंड कंड भी इस बात का गवाया जो मुलायम सिंग यादो ने किया है और इस तरह के बयान जब आते हैं चुनाव से ठीक पहले आप और आपकी पार्टी कैसे इस देख रहे है जब भारते जिन्दा पार्वक्ता बोलेगा सब लोग डिस्ट्रप करेंगे ये तो तरीका ठी नहीं है नहीं हम लोट रहे हैं तौपिक है आपका राम की और मुलायम उद्र शिपाल जी जाके कहते हैं गांगा और गाय की और गीता के मामले में कहते हैं गीता को मानेंगे गीता में श्लोक आया कर्मन्नेवाद इकारस्ते माफलेशू का दाचन इसका अर्थ होता है कि आप करम करिए करम करके कही ना कहीं लोगों के बेटरमेंड के लिए कारे करी क्योंकि सरकार का यह कार्य होता है कॉंग्स पार्टी मानती है अभी राखी का जिकर चलना था कि उ तो आप यह लगा सकते हैं कि भाउजन समाज पार्टी दो यह आठ से लेकर के बारा तक रही तो इस तरह के बयानों को कैसे आप जोड़ कर दिखते हैं तो कहीं ना कई दोनों सरकारों की एक योगदान है Human Development Index में उत्तरप्रदेश को नीचे लियाने में डिबेट इस विशे पे नहीं है कि उत्तरप्रदेश में 57 करों रूपे गन्या किसान का बकाया है उस गन्या किसान का है उसके परिवार को मिठास कैसे मिले जो पूरे देश को मिठास देता है डिबेट इस बात पे नहीं है कि उत्तरप्रदेश के नौजवानों को रोजगार कैसे मिले जब PSD देखिए 314 पदों के लिए जो चप्रासियों के लिए पत थे उसमें PSD लोगबाग जो है ना अपना आविदन कर रहे थे तो उत्तरप्रदेश के नौजवानों का यहां तो समाजवादी पार्टी मेरे को यह बताए कि पिसले तीन साल में चार साल में कितना उन्होंने गंगा की सफाई के लिए सीवर ट्रीट्मेंट प्लांट की कैपिसिटी बढ़ाने का काम किया रही बात जीता की तो मैं कर्मन्ने वादी कारस्ति कैसे जुका हूँ अब आए गा और गैसे गाव भी होता है और गैसे गरीब भी होता है समझवादी पार्टी मुझे यह बता दे गाव और गरीब के लिए क्या योजना इन्होंने चलाई यानि आप समझ रहे हैं कि सियासी नजरिया है इसके बिछे अमिक जमाई आप कैसे देखते हैं सी पी आई आई आपकी पार्टी इसे कैसे देखती है क्या कहीं कोई सियासत चुनाओ आने से पहले के बयान इसे मान सकती है देखे रफीक शादानी का एक शेर है कि जब नगीचे चुनाओ आवत है भात मांगो पुलाओ आवत है सबसे पहले मैं बताओं हज़रत राम का जो मुद्दा है कोई भी इस देश के अंदर ये न समझे कि वो उनके कॉपी राइट है मरहूम एपी बर्धन साब कहते थे कि आयोध्या में इस मुल्क में वो कौन सा चप्पा चप्पा है जहां पर हज़रत राम की जो याद है वो उसे बसा ना हो लेकिन उसी सर्यू में देश की कौमी एक्ता हिंदु मुसलिमान भाई चारा के परखचे उड़ाते हुए इन ताकतों ने पिछले पचीस साल में जो इस देश को बटवारा इस जमनी विस जमनी बना दिया है हिंदु मुसलिमानों के बीच में और ना उनको राम याद आए जिन्होंने राम के नाम पर आज संसद में बैठे हैं वजीर आजम तक बन गए लेकिन इस देश के गरीब जो भूकी प्यासी कमजोर किसान मजदूर जो जनता है ना उसको मंदिर मिली ना मंदिर में पूजा करने का उसको मौका मिला हम यह कहन चाहते हैं कि क्या चुनाओ नजदीक आ रहा है जैसे राजू चागी ने का ठीक कहा कि किसान मजदूर बेकारी बेरोजगारी चाहें समाजवादी पार्टी हो यह चाहें यह भाजपा हो नेंदर मोदी जी के नितित में क्या यह मुद्दा आज हमारे देश के बीश में मु कॉंपिटिशन चला है अनिल बलुनी कौन कितना कटर हिंदुत्वा बन सकता है अनिल बलुनी सीधे कटघरे में आप भी हैं कॉम्पिटिशन इस बात को लेकर है आरूप CPI क्योड़ से लग रहे हैं देखे जो CPI के प्रवक्ता बैठे राजीव त्यागी जितने भी लोग बैठे हैं निस्चित तोर पर इनका देखिए हमारे प्रतिदुन्दी हमारी तो बुराई करेंगे इसमें कोई आप पत्ती भी नहीं है सियासत का मतलब यह नहीं है कि हम एक दूसरे से इनको आपने कितना समय दिया पहले प्रतिदुन्दी बन के काम करें नहीं नहीं जब बोलता हूँ इन लोगों के पेट में बड़ी पीडा सुरू हो जाती है और इसमें टोकना सुरू आपको बोलें अब अब गमाई बता रहे थे इनकी सरकारे हम लोगों ने देखी है क्या बरश्टा चारों किस तरह का हालत इन्होंने करके रहें कि पूरे देश ने देखा और इनको पूरे देश से मुक्त कर दिया गया है आपने देख लिया क्या आज हम लोग गरीबों के लिए सड़क बना रहें ये किसके लिए बना रहें आज करीब 48,000 करोर रुपे जो सबसीडी में चोरी किया जा रहा था वो हमने बचा लिया वो किसके लिए किया जा रहा है आज रेल में लाइन बनाई जा रही है आज सरकारे पूरी तरह काम कर रहे हैं ते ने राजी त्यागी जी आपने देश में सरकार चला ली आज पनी पार्टी की बेहतरी की बात तो सामने रहे हैं कि क्या कुछ किया जा रहा है मुद्ध ये भी है कि आखिर चुनाओ से पहले ही ठीक इस तरह के बयान आते हैं तो उस पर बात क्यू नहीं की जाती इसके माइन आखिर क्या होंगे कि आप सभी के पास एक बार फिर लोटेंगे आज हम फिर आपके सामने सभी संतों के सामने हम बचल देता है ये हम अबेसा गंगा दोपने अच्छा था वीता को इन अच्छा था समाजबादी पार्टी के कद्दावर नेता शिवपाल यादो कहते हैं कि गाय गंगा और गीता की रक्षा की हम सौगंद लेते हैं ऐसे में चुनाओ से पहले के बयान के तौर पर भी इसे जोड़कर देखा जा रहा है और राजनेतिक दलों की यही प्रतिक्रिया है विजय शंकर तिवारी जी कैसे आप देखते हैं ऐसे में की चुनाओ जब बेहत खरीब आते जा रहे हैं यूपी के प्रशान जी अभी श्युपाल सिंग यादो जी राम की शरण में जा करके गाय गंगा गीता की शपत ले रहे थे और आप भी देख रहे थे आप सबसे वड़ी बाती नौसो चुहे खा के बिल्ली हच को चली यह आपने सुना होगा ऐसा अभी तक इस सरकार ने कोई काम नहीं किया है जिससे यह संकेत जाए कि यह जो उन्होंने शपत ली है इस दिशा में वो कुछ करेंगे आप समझेए कि कार सेवकों की हत्या करने वाली सरकार राम की शर्ण में जाएगी और राम उनके हो जाएंगे यह कैसे सम्भूए गाय की बात की उन्होंने गाय की बात की तो आप यह समझेए अभी एक नावेदी आपने मैं नहीं बोला था गाय पर अभी आजम खान साब बोल रहे थे भेंश चोरी हो गई तो प्रदेश की सरकार की पुलिस उसके पीछे लग गई और बच्छडा चोरी हो गया तो उनके 17 लोग जेल के अंदर बंद हैं यह गाय के जो पोशक लोग हैं यह बात करते हैं और जहां तक गंगा की बात रही तो गंगा की सुरक्षा करने वाले गंगा की सफाई करने वाली पूरी टीम उत्तर प्रदेश में लकर हार गई कि यहां पर इसको अच्छा बनाया जाए यह ना से बातके उनको झारकन जानापटार गिरता पराँक कर सके तो आप गया की काम नहीं औरर राम के कैसे हो सकते हैं जिनके झाल्या और नहां की और अद्धिक्त मारे गए उनके साथ अब तक कोई ऐसे संकेत आप लोगों ने नहीं दिये हैं जिस तरह की शपत आज लेगी है अब देखिया ऐसा है रमा जो कणकण में सोय राम अखिया हो रही है उसके रूप तमाम और दो अक्षर का बीज मंत्र ये जपत मिले सुखधाम दो अक्षर का बीज मंत्र है राम जो है ये दो अक्षर का बीज मंत्र ये जपत मिले सुखधाम और शबरी गीद राम रट लागी शबरी गीद राम रट लागी पायो अनुपम ठाम तो राम नाम तो हनुमान जी ने अपना सीना चीर के दिखा दिया था दिल में रखते थे आज कर लोग बड़े अफसोस की बात है कि इस पर आप सुनिये आप मेनी फेस्टों में रखते हैं राम से मतलब नहीं है राम से बहुत मतलब है राम से भी मतलब है राम बरक श्यादा हो बुलायम के आदर से राम बरक श्यादा है कि हयात लेके चलो काइनात लेके चलो हयात लेके चलो काइनात लेके चलो चलो तो सारे जमाने को साथ लेके चलो समाजवादी पार्थी की परिभाशा आज क्या है कि अगर हमाँ पास एक रोटी है तो एक रोटी अगर हम टुकड़े करेंगे तो अगर हमाँ पास चार आदमी बैठें तो उस रोटी की चार टुकड़े करके हम चारों को देंगे और सबसे बड़ी बादा हैं हम कोई बादा में आपको कहा है समाधवादी पार्टी को कहा है कि समाधवादी पार्टी चाहे तो कानून के इसक्राइब करते हैं कमाने वाले हैं कानून की वार्ट करते हैं कानून की कि अपके नधनने रावर काओनNSwe बातों का क्या यह बहुत पुराना गीत था यह आप लोगों को पर फिट बढ़ता है यह कह दिया के मंदिर बनाना मानिय राजनाश सिंग्स आपने का मंदिर बनाना एक कालपनी कुद्धों के हम बात नहीं करते हैं यह सब को साथ लेकर चलना है इत्फाक रखते हैं राजी त्यागी आप लेकर चलना है यह बहुत बात कि राम किसी के कॉपिराइट नहीं है राम का जो जीवन काल है यह जीवन चजित्र है उसको कोई भी हिंदू-मुस्टिम सिकसाही जी सकता है वो सिरफ एक शब्द में समाहित हो सकता है उसको कहते हैं म भावान का मंदिर अयोद्या में ना बने इसके लिए भारतिनता पार्टी का संकल्ब है कि संकल्ब इसके लिए अगर भारतिनता पार्टी ने तो कहा था करेंगे हमारा जो है सबसे पहले प्राइटी का बुद्धा है ठीक है राजी त्यागी यानि आपको और कॉंग्रेस को जैसे शक्त बीजेवी पर है आप समाजवादी पार्टी के अभी जो बैठें प्रवक्ता जावे शिदिके उन्होंने सब्री का विजी कर किया भावान तो अपनी पूरी प्रजा को रखने के लिए अपनी जीवनकाल में पूरी कुर्बानी दी तेरा पर्शंट क्राइम एंची आपकोडों के हिसाब से हीनियस क्राइम उत्तरप्रदेश से आ रहा है और उसके बाद भी नेता जी बयान देते हैं तो माइडिया फ्रेंड यह आपको उनके बयानों पर शथ है आप उसे सीधे तो पर नहीं देख रहे हैं लेकिन रफाद्र और यह बज़ो दावा किया गया समाजवादी पार्टी की होर से हमारे इस खासकार करह में पत्रव में इस तरह के व्यां दिए जा रहा है। अगर चीक-चीलाहट में बहस होनी है, अगर चीक-चीलाहट की भी ठीकिस में इस इस्ता नहीं लेना है। बोले ने, सुदिंद्र भादिया बोले हैं, आप प्रकार में बैठे हैं, ये शपत लेके सम्विधान की, पर ना श्रीपाल को शपत का याद है, जो सम्विधान की उन्होंने लिए, ना बीजेपी को याद है, जो उनके मंत्री कह रहे हैं, कि हम भगवा करन करेंगे, हम किसी तरह से नहीं मानेंगे, तो ना इनको बीजेपी को याद है, शपत कर याद सम्विधान की, ना इनको याद है, और मैं आपको बचा दू, जो नो लोग, जो नो लोग, बहुत गलत तरीका है, जो बोलते रहें, मैं चुप पढ़गा रहा हैं, पर ये बोलने नहीं देना च जाते हैं, देखे, मैं ये कहा रहा हूँ, कि उत्तर प्रदेश के किसानों ने आत्मत्या बंदेल खंट से लेके यहां तक की है, पश्चिम उत्तर प्रदेश खंट, आखने चादब को इस पर फुरसत नहीं है, पचास हदारों जवाब देने होंगे आपको, नवेसाब किस इन लोगों ने हत्याक की और उसकी कोई इनोंने सुरक्षा नहीं की, दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ, इतावा के जहां किश्धी, अखिले चादव और पुलाइमसिंग है, वहाँ, आप हमरे किसानों की बात कर रहे हैं, आईये सद्धिकारी अपने आपको मार के लिए कुछा कर लिया, मैं इतना रहा हूँ कि नावेश सावार, चाहिन लोगों उत्तर पंदेश में खूलाइमसिंग, दौनों लोग उत्तर पंदेश में, खूल की होड़ी खेलना चाहते हैं, तो दिर रही करेगी, कहराना से लोगों का पलाएन हुआ, अपरात की वए क्या उसमें, बत्रवा में इतना हीनियस क्राइम हुआ, और आपकी सरकार सोती रही दो सार, आप लोग क्यों सोते रहे हैं, वह नो बता रहा है, राजीव त्यागी साथ में इतने इल्जाम लगा दिया, इतना क्राइम हुआ ये हुआ, समाजवादी पार्टी, बीजेपी, दुनिया बर की पार्टी ये राजीव जी ने गिना दी, ये बताईए, सारी घल्टी अगर हमारी पार्टी में हैं, तो आज 25-30 साल से जनता ने आपको क्यों साफ कर दिया है, आप में क्या कमी थी जो आप 30 साल से उत्तर पजेश कर दिया है, आपको मुबराग धन की रानि देशन के माहि दख्कार रही, विकास के कार दिया है, जो मान रहे हैं, मान प्रधार मंक्री देने वाले कोंग्रेस, मान प्रधार मंक्री उतम Smith पुनियों राटा का है, इसके पारे मैं डिबेट करे데 राजीत आगी, साल सारी ते रहें, साल अरे बहुत कुछ क्या, कन्या व दूसरे और भी तमाम सवाल हो सकते हैं नावित सिद्र की लेकिन सवान यही है इस सरे की बात अगर ठीक चुनाव से पहले कही जा रही है तो साफ जवाब आपके पार्टी के पास क्या होगा क्योंकि अब दूसरे और सवाल भी खड़े होने लगें उसका भी जवाब आप से कि रक्षा का क्या मुलायम राम की ओर जा रहे हैं ऐसे में अमिक जमाई तमाम ऐसे सवाल हैं जिस पर आप भी जवाब चाहते हैं जो जवाब अब तक समाजवादी पार्टी के ओर सा संतुष्ठ हैं आप देखिए मैं नवे सिद्धिकी जी यहां समाजवादी को रिप्रे जो हिंदुत्वा का जो एजंड़ा है उस पर समाजवादी पार्टी जा रही है और वेश्पी के जो हमारे प्रवक्ता है यहां पर सीनियर वो जितने हिंदुत्वा के जंड़े वो अपने हाथ में चीन रही है इसके मैं आपको लॉजिक दूंगा लॉजिक यह है कि समाज समाजवादी का जो कोर वोट बैंक है वह पिछठा और अकलियत मतलब मुसलमानों का वोट बैंक है पिछड़ों के मामले में में बताओं कि समाजवादी पार्टी समाजिक नियायका मुद्दा इसलिए अगर आप पिछले एक साल में जो विश्विधालों में जो OBC की भरत जो जो उच्वर के लोग हैं उनकी भरतियां हुए नंबर दो नंबर दो मुसल्मानों के मामले में इतने छे साथ लड़के पिछले साल उत्रय पदेश की जो हमारी हाई कोट है उसने कहा था जो आतन के चार्जेस थे कि वो लड़के बेकसूर है उनके उपर कोई चार्ज नह जवाब ले लेंगे नावेट सिद्धिकी सानिल बलूनी आप कुछ कहना चाहरे है जवाब नावेट सिद्धिकी से लेंगे आखरे में बहुत बहुत कम बख्त है हमारे ले देखिए प्रसाद जी हमारे बड़ा सुखद है कि जो कॉंग्रेस पार्टी की अध्यक्षा राम के लिए बड़े अच्छे चेशब्द कह रहे हैं आज जो समाजवादी पार्टी राम दुरक्स यादव की मांते हैं जवाब देखिए पांसे कि अध्यक्त करते रहे हैं तो बहुत सुखद है आज अमरली और भगवान राम के मंदिर के निर्मान में और पार्टी सब्सें बहुत जीए जवाब दे गांसे मैं क्या एसा जवाब होगा कि यह सदिस्पारी भी होँ और नाविति कि जवाब को नEverything यह पूंग कैने को में जाना है ऐना उप्तेुत चाहर स्वीय IRS होnoji जाउजी जवाब खात्र जेहां हे क्या बोट ईस्यजाल है नाविति है अच्छी जवाफ ढखा लिए पाट कि ठीक हैं some जी जवाब ते रहे हैं लगाया गया कि हमने कार्षेवत के उपर गोली चलाई है जिनोंने कानून को हाथ में लिया उनके उपर कारवाई की गई और ऐसा है हमारे उपर जितने लगा रहे हैं लोगतंत रहे हैं जंता सब देख रही है और ठीक है वो वक्त मिला था उन्हें अपनी बात कह दी अभी अब वक्त मोच चुका है आप तमाम मेहमानों का में शुक्रिया आदा करना पड़ेगा हमने चाहा था कि जो सवाल खड़े हो रहे हैं विपक्ष जिस तर और हमारे दर्शक उदक पहुंचाई आपका शुक्रिया बहुत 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 अ कर दो कर दो